अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, I hope आप सब अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे। जैसे कि आप जानते हैं, पिछले वीडियो में हमने मैकेनिकल इक्विपमेंट्स डिस्कस किया था, जिसमें हमने इसका ए पार्ट जो है उसका आधा हिस्सा कवर कर लिया था, जो ड्राई वैक्यूम क्लीनर था, ठीक है। जो मैकेनिकल इक्विपमेंट्स का पहला पार्ट है वैक्यूम क्लीनर्स, इसका हमने जो एक पार्ट है ड्राई वैक्यूम क्लीनर वो हमने कवर कर लिया था। तो आज हम वेट वैक्यूम क्लीनर कवर करेंगे और साथ साथ में हम बाकी पार्ट्स जो हैं इसके स्क्रबिंग मशीन्स हैं, वेट एक्सट्रैक्शन सिस्टम्स हैं, ये भी इंशाल्लाह कवर कर लेंगे, ठीक है। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं हम wet and dry vacuum cleaner. हम देखते हैं कि वेट जो ये wet and dry vacuum cleaner है इसका क्या काम है। जो लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था वो था ड्राई वैक्यूम क्लीनर, और ये और जो ये है ये वेट भी है और ड्राई भी है, ठीक है। ये दोनों काम करता है ये मशीन, ठीक है। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। These are extremely useful in housekeeping operations. जो ये मशीन है वैक्यूम क्लीनर जो है, wet and dry vacuum cleaner जो है, ये बहुत ही यूज़फुल होता है हाउस कीपिंग ऑपरेशन में, ठीक है। हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट में इसका बहुत ही ज़्यादा काम होता है, ठीक है। They can pick up spills and excess wash water when on the wet mode. When on the dry mode they help in removal of dust and debris. ये जो मशीन है ये जब फ्लोर को वॉश करते हैं, ठीक है, जब एक हाउस कीपर फ्लोर को वॉश करता है, जो वहाँ पे पानी पड़ा हुआ होता है उसको सक्शन करने में, उसको सक करने में ये मशीन हेल्प करती है, ठीक है। वो पानी जो वाटर होता है, वाटर सरफेस जो वहाँ पे होता है, उसको क्लीन करने में, उसको एक्सेस करने में ये हेल्प करता है। जब ड्राई मोड पे इसको लगाते हैं, इसके दो मोड होते हैं, एक वेट मोड और ड्राई मोड। जब हम ड्राई मोड पे लगाते हैं इसको तो ये डस्ट रिमूवल करता है, ठीक है। तो ये हेल्प करता है removal of dust and debris, जो वहाँ पे डस्ट होता है, छोटे छोटे पार्टिकल्स जो भी होते हैं डस्ट के, उसको उठाने में हेल्प करता है, ठीक। In hotels these machines are usually used in their wet mode to pick up spills. जो होटल्स के अंदर ये मशीन्स होते हैं ये यूजुअली यूज़ होते हैं स्पिल्स उठाने में, जो वाटर सरफेस होता है उसको सक करने में ये यूज़ होते हैं, ठीक है, होटल्स के अंदर, बिकॉज वहाँ पे बाकी वैक्यूम क्लीनर्स भी होते हैं, ड्राई वैक्यूम क्लीनर्स, तो फिर इसको स्पिल्स पिक करने में ही यूज़ करते हैं। ये आप देख सकते हैं नीचे wet and dry vacuum cleaner है कैसा होता है। ये same as dry vacuum cleaner होता है। इसका जो होज होता है ये फ्लेक्सिबल होता है और इसके आगे जो ये स्क्यूजी होती है ये सक करने में, वाटर सरफेस को सक करने में हेल्प करता है। Wet and dry vacuum cleaners, they have flexible hose with attachment such as squeezy head. ये जो वैक्यूम क्लीनर है इसका जो ये होज होता है, ये जो प्लास्टिक की रबर की ये पाइप होती है, ये फ्लेक्सिबल होती है और इसके साथ अटैच जो आगे से होता है स्क्यूजी हेड, जो मैंने आपको बताया, ये देख सकते हैं आप, ये स्क्यूजी हेड है इसका आगे से, ये हेल्प करता है वाटर सरफेस को पिक करने में, ठीक है। The waste water collects in a tank that needs to be emptied after use. जो वेस्ट वाटर होता है, जो नीचे सरफेस पे वाटर होता है, उसको उठाने में जब ये उसको पिक करता है तो ये वाटर टैंक में जमा हो जाता है और फिर वो जब वो फुल हो जाती है तो उसको एम्प्टी करना पड़ता है, ठीक है, खाली करना पड़ता है। Care and storage of vacuum cleaners. अब हम देखते हैं कि इसकी वैक्यूम क्लीनर की केयर कैसे करनी पड़ती है और कैसे स्टोर करना पड़ता है। In case of wet vacuums the bucket should be washed, rinsed and dried. जो वेट वैक्यूम है इसको जब इसका वेट मोड पे इसको यूज़ करते हैं तो जो इसका बकेट होता है वो वॉश करना पड़ता है, जिसके अंदर ये वाटर जमा हो जाता है, और उसको ड्राई करना पड़ता है, ठीक है, वॉश करके उसको ड्राई करना पड़ता है। The squeegee should be wiped clean and replaced when necessary. जो इसकी स्क्यूजी होती है वो वाइप करनी पड़ती है, ठीक है, निकाल के उसको साफ़ करना पड़ता है किसी कपड़े से, तो साफ़ करके उसको रिप्लेस करते हैं। The hose needs to be rinsed out, the casing and wheels wiped and the filter checked after use. The wheels need oiling periodically. जो ये होज होता है, इसका फ्लेक्सिबल जो ये पाइप होती है ये वॉश करनी पड़ती है, ठीक है, और फिल्टर जो होते हैं मशीन के वो चेक करने पड़ते हैं यूज़ करने के बाद, और जो टायर होते हैं इसके व्हील्स जो होते हैं उनको ऑयलिंग करनी पड़ती है पीरियडिकली, उनको ऑयलिंग करनी पड़ती है ताकि वो अच्छे से यूज़ हो जाए, अच्छे से चल पाए। स्क्रबिंग पॉलिशिंग मशीन, ये दूसरी मशीन है जिससे, जिसको स्क्रबिंग बोल मशीन बोलते हैं या पॉलिशिंग मशीन बोलते हैं, ठीक है। इसका क्या काम होता है, इसको कैसे यूज़ किया जाता है, चलो देखते हैं। Scrubbing machines consists of one large or several small brushes which revolve and scrub the floor. जो स्क्रब मशीन है इसका क्या होता है ना, इस पे ये जो नीचे ये देख सकते हैं आप, ये जो green blue black colour red colour के पैड्स हैं, ये इस पे यूज़ होते हैं। एक अपने अपने साइज़ का होता है, बड़ा साइज़ का होता है, फिर छोटे साइज़ का होता है, उससे छोटा साइज़। ये सारे पैड्स जो होते हैं ये इसके नीचे यहाँ पे यूज़ होते हैं, ठीक है। किसके लिए? फ्लोर को स्क्रब करने के लिए। The water and detergent are released from a tank attached to the machine. इस मशीन के साथ एक वाटर टैंक अटैच होता है, यहाँ पे पीछे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे इसके, इसके अंदर वाटर टैंक होता है, उसमें डिटर्जेंट और वाटर रखा हुआ होता है, ठीक है, जो रिलीज़ होता है और सरफेस पे पड़ता है और उसको वॉश करता है। फिर वॉश थोड़ा जब पानी जब रिलीज़ होता है फ्लोर के ऊपर पड़ता है, उसके बाद स्क्रब करना हो, बफिंग करनी हो, जो भी करना होता है उसी के थ्रू होता है, ठीक है। With suitable brushes, these machines can be used for shampooing carpets, polishing, spray buffing, spray cleaning और polishing floors. ये जो मशीन है इसको अलग-अलग ब्रश लगाते हैं, ठीक है, नंबर वाइज ब्रश लगते हैं इसके अंदर। तो फिर ये मशीन शैम्पूइंग करने में भी यूज़ होती है, पॉलिशिंग करने के लिए भी यूज़ होती है, बफिंग करनी होगी तो उसके लिए भी यूज़ होती है, स्प्रे क्लीनिंग और पॉलिशिंग करनी होगी फ्लोर को तो उसके लिए भी यूज़ होती है। विथ अलग अलग क्या बोलते हैं इसको, ब्रश लगता है इस पर और अलग अलग पैड लगते हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं nylon nylon pads used in scrubbing buffing machine. जो नाइलॉन पैड्स हैं नीचे दिए गए हैं, ये स्क्रबिंग और बफिंग के लिए यूज़ होते हैं। और ये है scrubbing machine. Scrubbing polishing machine. Combined scrubbing polishing machines are used in many establishments as the machine can then be put to greater use because of their versatility. जो ये मशीन है पॉलिशिंग और स्क्रबिंग मशीन, जो एक ही मशीन है जिससे स्क्रबिंग भी होती है पॉलिशिंग भी होती है, ये बहुत सारे कामों में यूज़ होता है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया बफिंग भी होती है, पॉलिश भी होती है, स्क्रब भी होता है। इसके थ्रू अलग अलग ब्रश यूज़ किया जाता है इसके अंदर और ये पैड्स भी अलग अलग यूज़ होते हैं। तो ये मशीन बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत ही बहुत सारे काम एक ही मशीन से होते हैं। इसके अंदर बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं। In some circumstances coloured abrasive nylon pads pads replace the scrubbing brushes. जो ये ये कलर्ड जो इसके पैड्स होते हैं, ब्लू हो गया, ब्लैक हो गया, रेड हो गया, ग्रीन हो गया, ठीक है, ये रिप्लेस होते हैं ब्रश के लिए, स्क्रबिंग ब्रश के लिए, ठीक है। जो स्क्रबिंग ब्रश होते हैं वो निकालने के बाद, वो अलग करने के बाद इसके नीचे ये पैड्स लगते हैं और जो अपना काम देते हैं, ठीक है। Scrubbing polishing machine, beige pads are used for buffing. जो ये बेज पैड्स होते हैं, जो ये थोड़ा ब्राउन कलर के हैं, वो यूज़ होते हैं बफिंग के लिए। जो ग्रीन पैड्स हैं वो स्क्रबिंग के लिए यूज़ होते हैं। ब्लैक पैड्स जो हैं वो स्ट्राइपिंग के लिए यूज़ होती है, ठीक है। जो बफिंग है वो बफिंग मतलब पॉलिश, जो फ्लोर को पॉलिश किया जाता है ताकि ताकि उसका अपना वो जो शाइन हो, वो अपना शाइन दे, उसको बफिंग बोलते हैं। जो स्क्रबिंग होती है, स्क्रबिंग मतलब जो इस पर दाग लगे हुए होते हैं फ्लोर पे, उनको साफ़ करने के लिए। और स्ट्राइपिंग होते हैं जो वुडन, वो बिल्कुल डस्ट होता है ना, वुडन डस्ट होता है, उसको हटाने के लिए स्ट्राइपिंग की जाती है। तो ये बेज पैड्स जो होते हैं ये क्या बोलते हैं, ब्राउन कलर का होता है। ग्रीन पैड्स, ब्लैक पैड्स आप देख सकते हैं। बेज पैड्स बफिंग के लिए यूज़ होता है, ग्रीन पैड्स स्क्रबिंग के लिए यूज़ होता है और ब्लैक पैड्स स्ट्राइपिंग के लिए यूज़ होता है, ठीक है। इसके बाद है care and storage. The brush and pads should never be left on the machine after cleaning. Brushes और जो ब्रश और पैड हैं इस मशीन के, यूज़ करने के बाद ये अलग रखे जाते हैं, ठीक है। इसके इसके मशीन से निकाल के अलग रखे जाते हैं। The brush should be detached after cleaning. Brushes को भी अलग रखना पड़ता है निकाल के। The fluff should be removed from them before washing.
वॉश करने से पहले जो मशीन को वॉश करना होता है, उसको वॉश करने से पहले इसके जो फ्लफ होते हैं, जो केमिकल होते हैं, वो अलग रखने पड़ते हैं। Wash rinse and dry wet ones after use wash करना पड़ता है और उसको फिर ड्राई करना पड़ता है यूज़ करने के बाद, ठीक है? The dry one should be washed essentially but dust should be tapped after away after use regularly तो इसके बाद देखते हैं केयर एंड स्टोरेज फिर से कैसे इसकी केयर करनी है। The pad should be washed rinsed and dried thoroughly. The tank should be emptied, washed and dried. जो पैड्स होते हैं मशीन के, उनको वॉश करना पड़ता है और फिर ड्राई करना पड़ता है। जो टैंक्स है, इसका वाटर टैंक जो इसके अंदर होता है, वो एम्पटी करना पड़ता है, वॉश करना पड़ता है और उसके बाद उसको ड्राई करना पड़ता है। The wheels need oily periodically जो इसके व्हील्स होते हैं, उनको ऑयलिंग करना पड़ता है, ठीक है। Brushes and pad should be stored in a well ventilated area preferably on airing racks और हुक्स जो ब्रश होते हैं इसके और पैड उनको वेंटिलेटेड एरिया में वेंटिलेटेड एरिया में ये क्या बोलते हैं स्टोर करना पड़ता है, ठीक है। They should not be kept flat on the ground उनको ग्राउंड पे आप जहाँ पे भी आप रखेंगे उनको स्टोर के अंदर तो उनको आप फ्लैट नहीं रख सकते, ठीक है, वरना वो ख़राब हो जाता है। wet extraction systems अब हम देखते हैं wet extraction systems इसका क्या काम होता है? These machines are used to restore the surface appearance of carpets upholstery and curtains जो ये मशीन होती है, ये किस लिए यूज़ होती है? जो कारपेट्स का सरफेस होता है, ठीक है, उसको क्लीन करने के लिए, जो अपहोल्स्ट्री एंड कर्टन्स होते हैं, उनको भी क्लीन करने के लिए। जो ये फर्नीचर होता है ना, उस पर लेदर जो कवर कवरिंग होती है, उसको अपहोल्स्ट्री बोलते बोलते हैं। और कर्टन्स आपको पता ही है, पर्दे जिनको बोलते हैं, उनको क्लीन करने के लिए उन पर अगर डस्ट होगा तो ये मशीन कारपेट्स और अपहोल्स्ट्री कर्टन्स के लिए यूज़ किया जाता है। They remove the more deeply embedded soilage not easily removed by suction cleaning. ये मशीन यूज़ होती है जो ये सॉइलेज होता है, ठीक है, डस्ट होता है, जो सक्शन क्लीनिंग से रिमूव नहीं होता है, वहाँ पे ये एक्सट्रैक्ट सिस्टम्स यूज़ किए जाते हैं। Types of wet extraction systems. Wet extraction systems के टाइप्स कौन कौन से हैं? Hot water extraction systems, solvent extraction systems. पहले हम देखते हैं हॉट वाटर एक्सट्रैक्शन सिस्टम्स क्या होता है। These are machines with no rotary actions. These they carry a tank for hot water and detergent which are used for deep cleaning carpets. ये जो मशीन होती है इसमें रोटरी एक्शन नहीं आता है। ये मशीन के साथ एक टैंक होती है जिसमें हॉट वाटर होता है, गर्म वाटर होता है और डिटर्जेंट जो डीप क्लीनिंग करता है कारपेट्स पे, ठीक है। The hot water and detergent are shot into the carpet from high pressure spray nozzles. जो हॉट वाटर और डिटर्जेंट इसमें होता है, इस टैंक में होता है, ठीक है, वो कारपेट पे विथ हाई प्रेशर लगाया जाता है, ठीक है, नोजल्स के थ्रू, ताकि वो उसको क्लीन करे। The dirt is thus flushed to the surface and this along with the soiled water is removed by suction into a container in the machine. पानी वगैरह लगाने के बाद, जो हॉट वाटर और डिटर्जेंट लगाने के बाद फिर सक्शन किया जाता है, ठीक है, जो सक्शन करता है कंटेनर में, जो मशीन के अंदर कंटेनर लगा होता है, फिर सरफेस को क्लीन करने के लिए सक्शन किया जाता है और जो वहाँ से डस्ट वगैरह गंद जो भी उठता है वो कंटेनर के अंदर जमा हो जाता है। इसके बाद आता है carpet shampoo machine. Carpet shampoo machines क्या है? These machines as indicated by the name are designed for the deep cleaning of carpets that are heavily soiled. जो कारपेट्स हैवीली सॉइलेड होते हैं, जिस जिन पे बहुत गंद होती है, जो सक्शन से साफ नहीं होते हैं, तो ये कारपेट शैम्पूइंग मशीन उसके लिए यूज़ होती है, ये शैम्पूइंग करती है, ठीक है। इसके अंदर वाटर और डिटर्जेंट लगाया जाता है और फिर उसके बाद ये कारपेट्स को शैम्पूइंग करता है। Scrubber dryer sweeper. Scrubber dryer sweepers क्या है? These machines remove debris, soilage and और water, sorry. They are suitable for large areas where mechanical sweeping, scrubbing and drying are required. ये मशीन्स जो हैं, ये डिब्रिस जो होते हैं और सॉइलेज वगैरह जो होता है, डिब्रिस मतलब छोटे छोटे पार्टिकल्स, डस्ट के जो पार्टिकल्स होते हैं और सॉइलेज और वाटर भी अगर कहीं सरफेस पे पड़ा होगा तो उसको ये क्लीन करता है, ठीक है। They are suitable for large areas where mechanical sweeping, scrubbing and drying are required. जिन जगहों पे, जिन सरफेस पे स्वीपिंग की ज़रूरत पड़ती है, स्क्रबिंग की ज़रूरत पड़ती है, ड्राइंग की ज़रूरत पड़ती है, तो ये मशीन जो है scrubber ड्रायर स्वीपर्स, ये वहाँ पे यूज़ होती है, ठीक है, उस एरिया को क्लीन करने के लिए। इसके बाद आता है high pressure washers. High pressure washers किस लिए यूज़ होता है, कैसे यूज़ होता है? This type of equipment is designed to remove soilage by subjecting the surface to water, steam and or sand under pressure. ये जो इक्विपमेंट है, ठीक है, ये डिज़ाइन किस लिए किया गया है, इसका क्या काम है? जो सॉइलेज होता है सरफेस पे, जो सॉइलेज होगा उस सब्जेक्ट को ये वाटर करता है, ठीक है, उस सरफेस को ये वाटर करता है एंड फिर उसके बाद स्टीम करता है और जो सैंड होता है, ठीक है, वहाँ पे जो भी गंद होता है, इसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है इस प्रेशर मशीन में ना, ये जो मशीन है इसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। ये उस सब्जेक्ट जो वो सरफेस होगा उस पर वाटर लगाता है और जो वहाँ पे सैंड जो भी होगा, डस्ट जो भी होगा वो बाहर निकल आता है। Water under pressure physically dissolves the dirt. जो प्रेशर से वाटर लगता है उस पर वो उस डर्ट को निकाल देता है वहाँ पे। वहाँ पे जो भी डस्ट गंद पड़ा होता है, वहाँ से उसको निकाल देता है, ठीक है? तो चलो फिर आज का हमारा टॉपिक यहाँ पे ख़त्म होता है, जो हमने मैकेनिकल इक्विपमेंट्स था, आज हमने पूरा कवर कर लिया। मैंने इस पर आपके लिए तीन वीडियोस बनाए। पहले मैंने आपको बेसिक समझाया मैकेनिकल इक्विपमेंट्स क्या होता है, ठीक है? तो फिर दूसरे वीडियो मैंने आपको वैक्यूम क्लीनर्स पढ़ाया और आज की वीडियो मैंने हमने ये पूरा कवर कर लिया। A B C D E F G जितने भी ये पार्ट्स हैं हमने आज ये पूरा कवर कर लिया। I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा कि मैकेनिकल इक्विपमेंट्स क्या है और कितने ज़रूरी हैं, कैसे यूज़ किए जाते हैं, ठीक है? Thank you so much.